अब देखते हैं जी हम overfitting क्या होती है। overfitting अंडरफिटिंग का उल्ट है। जैसे अंडरफिटिंग के अंदर आपका मॉडल बहुत ही सिंपलिस्टिक था, overfitting के अंदर ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, यानी कि इतना ज़्यादा सीख जाएगा मॉडल कि जनरलाइज नहीं कर पाएगा। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। अंडरफिटिंग एक ऐसा क्लास का बच्चा है जो लास्ट नाइट स्टडी करके सुबह को पेपर देने जा रहा है। ऑब्वियसली उसने जो स्टडी किया एक तो उसमें भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, सुबह को जो पेपर में अगर out of the syllabus question आ गया तो वो उधर से भी गया। तो ये अंडरफिटिंग की एग्जाम्पल है। अब चलते हैं overfitting की तरफ। overfitting एक ऐसा स्टूडेंट है जो रट्टाबाज है, वो एक एक लफ्ज़ को, एक एक सीक्वेंस को रट्टा लगा के उसने रखा हुआ है, और जब वो क्वेश्चन जो किताबों के अंदर दिए हुए हैं एज it is नहीं आते टेस्ट के अंदर, तो वो बंदा परेशान हो जाता है। मिसाल के तौर पे कि वो बच्चे ने याद किया हुआ है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, वो नीचे लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह, ठीक है, लेकिन अगर वही क्वेश्चन डिफरेंट अल्फाज के अंदर आ जाए कि आप पाकिस्तान से क्या मतलब लेते हैं, तो उस बंदे को समझ नहीं आनी कि इसका आंसर मैं क्या करूं। क्यों? क्योंकि उसने याद किया वो रट्टा लगा के पाकिस्तान का मतलब क्या है, ठीक है। तो इस तरीके से इसको बोलते हैं overfitting, यानी कि रट्टाबाज बंदा। हमने क्या करना है, काफ़ी चीज़ों का रट्टा भी लगाना होता है, खासतौर पे डेफिनेशन और बाकी चीज़ें, और कुछ चीज़ें कॉन्सेप्चुअली भी क्लियर करनी होती हैं, जिसको हम अंडर फिटिंग बोलते हैं, कि आपको सिंपलिस्टिक वे में भी चीज़ों की समझ आए और कम्प्लेक्स वे में आए। तो ये दोनों का हम जोड़ लेके चलते हैं। अब overfitting के बारे में मैं आपको बताता हूँ। Overfitting occurs when a model learns the details and noise in the training data as well. मतलब रट्टाबाज इंसान एक ऐसा रट्टा लगाने बैठ गया कि सवाल तो उसने याद करने थे, जवाब भी याद करके बैठा है कि मश्क नंबर या एक्सरसाइज नंबर 36 का क्वेश्चन नंबर 5 जो है उसका आंसर 15 आना चाहिए। अब अगर वो 15 ना आया वो बंदा फेल है। ऐसे होता है ना अक्सर मैथमेटिक्स की क्लासेस के अंदर आपने देखे होंगे कुछ थीटे या ज़्यादा पढ़ने वाले जो बच्चे हैं वो आंसर्स भी याद करके बैठे होते हैं। मेरे साथ तो ऐसा होता था, जो मेरे क्लास फेलो थे वो आंसर भी याद करके बैठे होते थे। सो that happens. अब जब वो बहुत ज़्यादा ही उसको लर्न कर ले, इतनी एक्सटेंट के ऊपर लर्न कर ले कि वो परफॉर्म ही ना कर पाए ऑन अननोन डेटा सेट, उसको हम बोलते हैं overfitting. यहाँ पे बात समझ आ गई जी overfitting की, जितनी आसान से मैं आपको समझा रहा हूँ होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि overfitting क्या होती है, ठीक है। अब देखते हैं कि overfitting हमारे पास किन किन सिनेरियोज के अंदर होती है। पहली चीज़, इसकी करेक्टरिस्टिक्स ये हैं कि this the excellent this works excellent on the training data. Training data पे ये आपको 100% एक्यूरेसी के करीब करीब दे देगी, 89%, 80%, 79%, यहाँ तक आपको एक्यूरेसी मिलती जाएगी, 90 तक भी मिल जाएगी ट्रेनिंग डेटा के ऊपर। लेकिन टेस्टिंग डेटा के ऊपर, न्यू, न्यू डेटा के ऊपर ये अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, यानी कि इसकी वैलिडेशन डेटा के ऊपर पकड़ नहीं होगी। That is why overfitting भी एक प्रॉब्लम है।
Then this captures noise as significant features as well. जितना भी आपके डेटा के अंदर आउटलायर्स हैं, नॉइज है, कुछ भी है, ये उसको भी पूरे का पूरा ड्रॉ कर रहा है। यानी कि यहाँ पे ये लाइन देखें, ये लाइन हर पॉइंट में से गुजर के आगे जा रही है, यानी कि अगर कोई एक आउटलायर हुआ तो इसने उसको भी काउंट कर लेना है, ठीक है। So that's why we need to be careful. Causes इसके क्या हैं जी? दिस इज कॉजेज हैं जनाबे वाला कि this is actually a complex model for training data, too many features as a parameter and insufficient regularization, ठीक है। फिर आते हैं consequences, decreased predictive accuracy on new data, यानी कि न्यू डेटा पे अच्छा काम नहीं करेगा, and misleading high performance on training data. अक्सर औकात लोग over fitting को कह देते हैं मेरा मॉडल ट्रेनिंग में बहुत आला चला है, उनको वैलिडेशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर होता। तो ट्रेनिंग डेटा वो डेटा है जिस पे मॉडल को आप ट्रेन कर रहे हैं, और वैलिडेशन डेटा वो डेटा है जिसके बारे में मॉडल को नहीं पता और उसको टेस्ट करने के लिए आप साथ-साथ उस डेटा को दे रहे हैं। और न्यूरल नेटवर्क के अंदर आप दोनों डेटा को इकट्ठा भी प्रोवाइड कर सकते हैं, which we are going to do in our exercise, ठीक है। अब इससे क्या होता है, कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? Decrease predicted accuracy and misleading high performance on training data. अब इसके और भी जगह वजूहात हैं जिसके सोल्यूशन भी हम दरियाफ्त करने वाले हैं। सोल्यूशन ये है जनाब इसका कि this simplify to simplify the model, यानी कि जितना कॉम्प्लेक्स मॉडल है उसको सिंप्लीफाई कर दें। अब ये अंडर फिटिंग का उल्ट है, increase the training data size, training data के साइज को बढ़ा दें ताकि वो अननोन को भी उसके अंदर लेके आए। यूज क्रॉस वैलिडेशन, ठीक है, क्रॉस वैलिडेशन को यूज करें, मल्टीपल फीचर्स को निकालें, टेस्टिंग के लिए रखें, ट्रेनिंग के लिए रखें और वैलिडेशन के लिए रखें, फिर उनको क्रॉस वैलिडेशन के थ्रू चेक करें। Apply regularization which we are going to do today, और मैं आपको समझाऊंगा रेगुलराइजेशन क्या होती है। फिर अर्ली स्टॉपिंग को भी यूज़ करें, यानी कि आप पेशेंस या अर्ली स्टॉपिंग जो न्यूरल नेटवर्क के अंदर जो चीज़ हम यूज़ करते हैं उसको भी यहाँ पे यूटिलाइज करें to understand that in better way. की आउटकम क्या है जी इसकी? We aim for the model, हम मॉडल के लिए एम करते हैं that generalize well to new unseen data rather than one that only performs well on the data it was trained on. यानी कि एक ऐसा मॉडल हम यहाँ पे प्लान करते हैं, मैं अपनी तस्वीर को नीचे ले आऊं, हम इसमें ऐसा मॉडल तैयार करते हैं या ऐसा स्टूडेंट तैयार करते हैं या ऐसी machine learning की ऐप या एआई मॉडल को तैयार करते हैं जो सिर्फ ट्रेनिंग पे ही ना अच्छा परफॉर्म करे, फील्ड के अंदर भी अच्छा परफॉर्म करे। समझ आई बात की? आप बेशक बच्चों को घर में पानी वाली वो, अ, गन्स दे के बैठा दें, लेकिन जब वो कहीं अगर फौजी बन जाते हैं फ्यूचर के अंदर या सोल्जर्स बन जाते हैं, तो अगर वो वहाँ पे अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे डजेंट मैटर, उसके लिए ट्रेनिंग डिफरेंट होगी, ठीक है। या इसकी एक और मिसाल मैं दे देता हूँ कि घर में आप बच्चे को जितना मर्जी ट्रेन करते जाएं कि ये चम्मच ऐसे उठा के खाना है, ये फोक एंड नाइफ के साथ खाना खाना है, वो ट्रेनिंग के दौरान तो अच्छा परफॉर्म करेगा, पता तब चलना है जब आप कहीं मेहमान गए होते हैं, ठीक है। और अक्सर औकात आपके कज़न्स जो हैं उनके बच्चे आपने देखा होगा, उनका तब पता चलता है जब मेहमान आए होते हैं या मेहमान गए होते हैं। सो ट्रेनिंग इन चीज़ों पे डिपेंड करती है। I know बच्चे तो बच्चे होते हैं, but this was just for then, uh, for an example. अब चलते हैं तीसरी टाइप की तरफ, वो होती है गुड और robust fit of the data. मैं इस कॉन्सेप्ट को ना बेसिकली आपको ट्रांसफ़र लर्निंग की तरफ लेके जा रहा हूँ, ठीक है। तो अब अगले लेक्चर की तरफ मूव करते हैं पहले।